दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से शारदीय नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने जा रही हूँ सातवें नवरात्रि माँ कालरात्रि की पौराणिक कथा। तो आइए सुनते हैं माता कालरात्रि की कथा। माँ कालरात्रि का स्वरूप भयावह है और माँ का रंग उनके नाम की तरह कि घने अंधकार सा बिल्कुल काला है। इनके सिर के बाल बिखरे हुए हैं और माँ ने गले में विद्युत के समान चमकीली माला धारण की है। माँ कालरात्रि के तीन नेत्र हैं जो कि ब्रह्मांड के समान गोल हैं। माँ की सवारी गर्दभ यानी गदा है। माँ के ऊपर उठे हुए दाहिने हाथ में वर मुद्रा है। दाहिनी तरफ नीचे वाले हाथ में अभय मुद्रा है। बाईं ओर वाले हाथ में लोहे का कांटा और नीचे वाले हाथ में खड़ग है। माँ कालरात्रि की पूजा से आसुरी शक्तियों का विनाश होता है और दैत्य, पिशाच, दानव सभी इनके नाम से भी दूर चले जाते हैं। आइए शुरू करते हैं माता रानी की पौराणिक कथा। पौराणिक कथा के अनुसार रक्तबीज नामक एक दैत्य ने चारों ओर हाहाकार मचा रखा था। उसके आतंक से मानव से लेकर देवता सभी परेशान थे। रक्तबीज को ऐसा वरदान प्राप्त था कि उसके रक्त की बूंद धरती पर गिरते ही उसी के समान एक और शक्तिशाली दैत्य तैयार हो जाएगा। इस तरह रक्तबीज की सेना तैयार होती गई और उसका आतंक भी बढ़ता गया। रक्तबीज से परेशान होकर सभी देवतागण भगवान शिव के पास पहुंचे। शिव जी जानते थे कि रक्तबीज का अंत केवल माता पार्वती ही कर सकती हैं, इसलिए उन्होंने माता पार्वती जी से अनुरोध किया। तब माता पार्वती ने अपनी शक्ति और तेज से माँ कालरात्रि को उत्पन्न किया। माँ कालरात्रि का रूप रौद्र और विकराल था। गर्दभ की सवारी, काला रंग, खुले केस, गले में मुंडमाला, एक हाथ वर मुद्रा में, एक हाथ अभय मुद्रा में, एक हाथ में लोहे का कांटा और एक हाथ में खड़ग। माँ कालरात्रि ने रक्तबीज का वध करते हुए उसके शरीर से निकलने वाले रक्त के बूंद को जमीन पर गिरने से पहले ही पी लिया और इस तरह से माँ ने रक्तबीज के आतंक से मानव और देवताओं को मुक्त कराया। माँ के इस रूप को कालरात्रि और कालिका का भी कहा जाता है।
दोस्तों, माता कालरात्रि की पौराणिक कथा यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए यूज़फुल रही हो, तो मेरे चैनल को जाने से पहले लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Happy Navratri everyone.